नमस्कार दोस्तों, the learner point में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अपन कर रहे थे कर्मचारी चयन बोर्ड के पीछे के आए हुए पेपर। अब तक अपन 2705 प्रश्न है वो कर चुके हैं। आज की क्लास में भी अपन दो तीन पेपर है वो हल करेंगे। तो देखिए, पहला प्रश्न, ब्रिटिश काल के दौरान खराड़ क्या था? तो श्रमजीवी जातियों से वसूली जाने वाली राशि को खराड़ कहते थे। घग्गर का मैदान गंगानगर और हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। राजस्थान में भील जनजाति में गांव का मुखिया गमेती कहलाता है। राजस्थान में करौली जिले का गठन 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को हुआ था। राठौड़ राजवंश के प्रथम शासक कौन थे? तो राव चूड़ा थे। राजस्थान उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो के के वर्मा थे। फिर देखिए, इनको मिलान करना है। तो देखिए, पृथ्वीराज रासो है, ये चंदबरदाई की रचना है। वीर विनोद श्यामलदास की है। बातारी फुलवारी विजयदान देथा की रचना है। राजस्थान के कोटा राज्य में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व तो लाला जयदयाल और मेहराब खान ने किया था। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा नृत्य राजस्थान की कालबेलिया जाति का नहीं है? तो देखिए, चरी नहीं है, संकरिया, पणिहारी, इंडोनी ये कालबेलिया जनजाति के नृत्य है। फिर देखिए, निम्न में से कौन सा युगम सही सुमेलित नहीं है? तो वशिष्ठ का मंदिर सिरोही में है, समदेश्वर का मंदिर चित्तौड़गढ़ में है, रमा बैकुंठनाथ का मंदिर पुष्कर में है, लक्ष्मी नारायण मंदिर ये अलवर में नहीं, ये इसे बिरला मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, ये जयपुर में है। अलाउद्दीन के आक्रमण, अलाउद्दीन के राजस्थान पर आक्रमण का सही कालानुक्रम क्या है? तो देखिए, सबसे पहले उसने रणथंभौर पर आक्रमण किया था, उसके बाद चित्तौड़ पर, फिर जालोर पर आक्रमण किया था। अगला देखिए, मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री तो शोभाराम कुमावत, कुमावत असावा वर्मा शास्त्री, गोडगिल गोडगिल चाचा पटेल, ऐसे आप याद रखना प्रधानमंत्री और जो ये क्या नाम है उद्घाटनकर्ता। फिर देखिए, इनका मिलान करना है तो राष्ट्रीय मरु, ये मरु राष्ट्रीय उद्यान है, ये जैसलमेर में स्थित है। ताल छापर कृष्ण मृगों के लिए फेमस चूरू में, फुलवारी की नाल उदयपुर में, बंद बारेठा भरतपुर में। राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो सर ए के घोष थे। इनको मिलान करना है पर्यटन सेवाएं और प्रारंभ वर्ष। तो देखिए, हेरिटेज ऑन व्हील्स 2006 में, रॉयल राजस्थान ऑन व्हील्स ये 2009 में, रॉयल ओरिएंट एक्सप्रेस ये शुरू हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे पचानवे में, विलेज ऑन व्हील्स ये 2004 में। तो विलेज में व्हील चले थे 2004 में, यानी विलेज में व्हील पहले चले थे, तो याद रखना 2004 में। हेरिटेज, हेरिटेज ऑन व्हील ये 2006 में, ये दो ध्यान में रखना आप।
फिर देखिए पीपल पन्ना स्त्रियों के कान का भूषण है। मुगल सम्राट अकबर द्वारा जिस संत को फतेहपुर सीकरी आमंत्रित किया गया था वह था तो दादू दयाल। अठारह सौ उन्नीस सौ बत्तीस में राजस्थान का मेव किसान आंदोलन किसके नेतृत्व में? तो मोहम्मद हादी। फिर इनको मिलान करना है। एक ये जल महल है, ये जयपुर में है। एक थंबा महल है, एक थंबा महल जोधपुर में है। एक थंबिया महल डूंगरपुर में है। जूनागढ़ किला बीकानेर में है। फिर देखिए राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए राज्य की पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के चुनाव के लिए निर्वाचन सूची तैयार करना सही बात है। पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के लिए चुनाव संपन्न करवाना ये भी सही है। तीसरा कथन है वो गलत है। भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा प्रस्तुत निर्वाचन सूची का चयन और तैयार करने का कार्य ये नहीं है। फिर देखिए राजस्थान में कामड़ जाति के लोग निम्न में से कौन सा संगीत वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो तंदूरा। राजस्थान के संदर्भ में पंचवेदा क्या है? तो मोटी सूती साल को पंचवेदा बोलते हैं। अगला देखिए प्रश्न, लाल्या काल्या मेला आयोजित किया जाता है तो अजमेर में। फिर देखिए राजस्थान ललित कला अकादमी, इसका स्थापना वर्ष है वो सही है उन्नीस सौ सत्तावन। जयपुर कथक केंद्र अठारह सौ उन्नीस सौ अठहत्तर, राजस्थान हिंदी साहित्य ग्रंथ अकादमी उन्नीस सौ उनहत्तर और राजस्थान संस्कृत अकादमी उन्नीस सौ इक्यासी होगा। ये गलत दे रखे हैं। बाकी राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में निम्न में से किस युगम पर सर्वाधिक बार शपथ ली है? राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में निम्न में से किस युगम ने सर्वाधिक बार शपथ ली है? तो हरिदेव जोशी और भैरों सिंह शेखावत, मथानिया जोधपुर। फिर देखिए हाल ही में राजस्थान के किस वन्य जीव अभ्यारण्य को राज्य का चौथा बाघ संरक्षित क्षेत्र अनुमोदित किया गया है? तो रामगढ़ विस्तारी। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर। वर्टिसोल मृदा किन जिलों में पाई जाती है? तो झालावाड़, कोटा, बूंदी। राजस्थानी भाषा दिवस 21 फरवरी को मनाया जाता है। मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा में आयोजित किया जाता है तो चैत्र माह में। घोसुंडी का शिलालेख स्थित है तो चित्तौड़गढ़ में। झालरापाटन का सूर्य मंदिर निर्मित किया गया था तो नागभट सेकंड द्वारा। फिर देखिए भड़ला सोलर पार्क अवस्थित है जोधपुर में। जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो उदयपुर। कामयाचा क्या है? तो वाद्य यंत्र है। रावण हत्ता किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? तो तंत्र। फिर देखिए श्रीलाल जोशी एक प्रमुख चित्रकार है तो फड़ चित्र के। निम्नलिखित में से किस शहर में सवाई जयसिंह सेकंड ने वेधशाला का निर्माण नहीं करवाया? तो आगरा में नहीं करवाया। दिल्ली, जयपुर, मथुरा, दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, मथुरा और बनारस यहाँ करवाया था, आगरा में नहीं करवाया। किस नरसंहार को राजस्थान का जलियांवाला बाग कहते हैं? तो मानगढ़, बांसवाड़ा। राजस्थान का राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो जी के व्यास। शीतकालीन वर्षा माउट होती है तो पश्चिमी विक्षोभों द्वारा। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे? जैसलमेर। भैंसरोडगढ़ से बिजोलिया के मध्य स्थित पठार उपरमाल। पोथीखाना संग्रहालय जयपुर में है। बातारी फुलवारी के रचयिता विजयदान देथा। राजस्थान में उत्खात भूमि स्थलाकृति दिखाई देती है। सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर। जाजम या आजम सफाई प्रसिद्ध है तो चित्तौड़गढ़ की। रामसनेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ स्थित है तो शाहपुरा भीलवाड़ा में। भरतपुर व करौली जिले राजस्थान के कौन से कृषि जलवायु खंड के अंतर्गत आते हैं तो थर्ड बी। निम्न में से भेड़ की किस नस्ल को राजस्थान की मेरिनो कहते हैं? चोकला। नवीनतम पशु गणना के अनुसार राजस्थान के सभी राज्यों बकरी की आबादी में राजस्थान का तीसरा स्थान है। बकरी की आबादी में राजस्थान का स्थान है तो प्रथम है, राजस्थान का प्रथम स्थान है। फिर देखिए अगला पेपर ये कनिष्ठ अभियंता का है। देखिए कतिपय राजपूत शासकों की सूची दी गई है, तो इनमें से किसने मुगलों का सहयोग नहीं किया? तो राणा सांगा और चंद्रसेन ने नहीं किया, मान सिंह राय सिंह ने किया था। कुंभलगढ़ दीवार की कुंभलगढ़ की दीवार की लंबाई 36 किलोमीटर है। महाराणा प्रताप की मृत्यु के पश्चात निम्न में से कौन सा राजपूत मेवाड़ का शासक बना? तो अमर सिंह। निम्न में से कौन सा राजस्थान की आहड़ बना संस्कृति का प्रमुख स्थल नहीं है? तो लोथल नहीं है, गिलुंड ओजियाना बालाथल है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी राजस्थान की बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र की नदियों में शामिल नहीं है? चंबल है, बनास है, बाणगंगा है, लूणी नहीं है। राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन से जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है? तो बीकानेर, गंगानगर, जैसलमेर और बाड़मेर। निम्नलिखित में से कौन सा शिलालेख चौहान राजवंश की वंशावली के बारे में जानकारी उपलब्ध कराता है? तो बिजोलिया शिलालेख। भेड़ की सोनाड़ी प्रजाति अधिकांशतः राजस्थान के निम्नलिखित में से किन जिलों में पाई जाती है? उदयपुर, डूंगरपुर, भीलवाड़ा। फिर देखिए हल्दी घाटी के युद्ध को निम्न में से किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा? तो अबुल फजल ने। देखिए इनमें से इनका मिलान करना है किसान आंदोलन, इनका प्रारंभ का वर्ष, इनमें से कौन सा सही है? तो बेगू किसान आंदोलन 1921 ये सही है, बाकी सारे के सारे जो डेट है वो गलत है। अगला देखिए राजस्थान के निम्नलिखित में से किन जिलों में सर्वाधिक वनाच्छादन है? तो बारह, चित्तौड़गढ़, उदयपुर। फिर देखिए राजस्थान की भूरी मृदा पाई जाती है तो इसमें स्टार दिया गया। फिर इनमें से कौन सा युगम गलत है? तो सरिस्का है, ये कहाँ पर है? तो सरिस्का अलवर के अंदर है, और केसरबाग धौलपुर में, सज्जनगढ़ उदयपुर में, और जो जमवा रामगढ़ है ये जयपुर में। ऊपर जो भूरी मृदा दे रखी है ना, ये भूरी मृदा टोंक, सवाई माधोपुर, बूंदी, भीलवाड़ा, उदयपुर और राजसमंद इन जिलों में पाई जाती है। तो वैसे तो इसमें एक ऑप्शन से ही बैठ रहा था बूंदी वाला, पर पता नहीं कैसे इसने स्टार दिया, इसने स्टार दे दिया। फिर देखिए या हो सकता है इसमें कोई एक आधा और जिला शामिल हो, दो जिले आ रहे होंगे, भरतपुर आ रहा होगा। फिर देखिए सिरावण से क्या तात्पर्य है? ग्रामीण क्षेत्रों में किसानों का प्रातःकालीन नाश्ता। भारतीय मौसम विभाग ने वेधशाला राजस्थान में कहाँ, भारतीय मौसम विभाग की वेधशाला राजस्थान में कहाँ स्थित है? तो जयपुर। राजपूताना की निम्नलिखित रियासतों ने 1817 से 18 के बीच में ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि पर हस्ताक्षर किए, तो करौली ने, कोटा ने, फिर जोधपुर ने, फिर उदयपुर ने, तो ये याद रखना। अगला देखिए, राजस्थान पर्यटन के विपणन अभियान की वर्तमान टैगलाइन, तो देखिए पधारो हमारे देश, Rajasthan the incredible state of India. फिर देखिए राजस्थानी वास्तुकला का जनक तो राणा कुंभा को कहा जाता है राजस्थानी वास्तुकला का जनक। फिर देखिए स्वतंत्रता सेनानी श्री केसरी सिंह बारहठ की जन्मस्थली शाहपुरा। साहित्य रचना उसके साहित्यकार के गलत युगम, तो देखिए वीर सतसई सूर्यमल मिश्रण की है, चेतावनी रा चुंगटा केसरी सिंह बारहठ की है और ढोला मारूरा दुहा ये कवि कलोल की है। एकलिंग महात्म्य चंद्र प्रकाश देवल ये गलत है। फिर देखिए जलवायु दशा और कृषिगत उत्पादों के आधार पर राजस्थान को कितने कृषि जलवायु में विभक्त किया गया है? तो दस में किया गया है, लेकिन इसमें इसने स्टार दिया है, क्या कारण है पता नहीं। निम्न में से कौन राजस्थान के भवाई लोक नृत्य से संबंधित है? तो भवाई नृत्य से संबंधित तो देखिए कृष्णा व्यास छगानी है, ये भवाई लोक नृत्य से संबंधित है। फिर देखिए केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो अविका नगर, अविका नगर, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान अविका नगर, ठीक है। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन ऐसे बोर्ड बोर्ड करके है, ऊन के साथ बोर्ड है, वो कहाँ पर आप कमेंट बॉक्स में बताना। एक प्रशिक्षण और आ जाए, यदि प्रशिक्षण आ जाए इसकी जगह, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है, तो तीनों आप कमेंट बॉक्स में बताना। चलिए बता देता हूँ, बोर्ड वाला पूछ ले तो जोधपुर, प्रशिक्षण वाला पूछ ले तो जयपुर, और ये संस्थान है अविका नगर। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असंगत है? तो देखिए केला देवी करौली, करणी माता देशनोक, जीण माता जमुआ रामगढ़, रानी सती झुंझुनू। तो ये जीण माता है, ये जमुआ रामगढ़ ये सही सुमेलित नहीं है। फिर देखिए अगला देखिए जीण माता रिवास सीकर होगा। फिर देखिए कृषि अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा द्वारा विकसित संकर किस्म माही कंचन किस फसल की है? तो ये तो मैं रटवा चुका आपको, ये मक्का की है। राजस्थान संघ का निर्माण 25 मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को हुआ, इसमें महाराज प्रमुख बनाया गया तो महाराव कोटा को। राजस्थान के निम्न में से किस क्षेत्र में सीताबाड़ी का मेला? तो हाड़ौती क्षेत्र में सीताबाड़ी का मेला लगता है, केलवाड़ा बारह में। राजस्थान के कृपाल सिंह शेखावत ने उनके किस क्षेत्र में योगदान के लिए उन्नीस सौ चौहत्तर में पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त किया? तो ब्लू पोटरी। फिर देखिए गागरोन का किला, झालावाड़, मेहरानगढ़, जोधपुर, भानगढ़, अलवर, भटनेर, हनुमानगढ़। बाह्य सहायता प्राप्त परियोजना राजस्थान शहरी क्षेत्र विकास कार्यक्रम को कौन सी संस्था वित्त प्रदान कर रही है? तो ए डी बी। अब इसकी फुल फॉर्म मुझे भी नहीं पता, एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक है। राजस्थान के किस लोक देवता ने महमूद गजनवी से युद्ध किया? तो गोगा जी। मरुस्थल के विस्तार को नियंत्रित करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी की स्थापना कब की गई? तो जोधपुर में। मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना प्रारंभ हुई तो ये सत्ताईस जनवरी 2016। किशनगढ़ शैली का स्वर्ण युग कहलाता है तो राजा सावंत सिंह का शासनकाल। आर्थिक सर्वेक्षण इकोनॉमिक रिव्यू 2020-21 के अनुसार 31 मार्च 2020 तक राजस्थान में राज्य राजमार्ग की कुल लंबाई तो पंद्रह सौ इक्कीस किलोमीटर। निम्नलिखित में से सिंचाई परियोजना और जिले को सम्मिलित करना है तो बांकली, तो बांकली बांध है ये जालोर, तो बांकली सिंचाई परियोजना जालोर से संबंधित होगी। सोम कमला अम्बा तो ये डूंगरपुर से संबंधित होगी। मोरेल बांध, तो मोरेल बांध है ये सवाई माधोपुर में, और जाखम प्रतापगढ़। अगला देखिए प्रश्न, निम्न में से किस क्षेत्र में ढूंढाड़ी भाषा बोली जाती है? तो जयपुर क्षेत्र में। अमृता देवी, उनकी तीन पुत्रियों एवं अन्य सैकड़ों लोगों ने पेड़ों को बचाने के लिए अपना जीवन खोया। वर्ष उन्नीस सत्रह सौ इकतीस में किस रियासत के राजा ने पेड़ों को काटने का आदेश दिया? तो जोधपुर के राजा ने। फिर देखिए इनको सुमेलित करना है तो चावल की किस्म है बासा फूसा 221, गेहूं की है राज 911, सोनालिका डी 134, चने की है सी 235, एच 208, जी 130, कपास की है पी एस टी नाइन, देवीराज और देवी तेज। फिर देखिए निम्न में से कौन सा स्थान जिंक खदानों से संबंधित है? तो देखिए मोचिया है, बलारिया है और जावरमाला है। तो ये दोस्तों अपन ने तीन पेपर हल किए हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।